Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बन जाती है। तो मेरे पास कुछ एप्पल्स पड़े हुए हैं, तो मैं सोच रही थी उनका जैम बना लेती हूँ घर पर ही। यहाँ पे लोगों के घरों में, यार्ड्स में एप्पल ट्री होना बहुत ही नॉर्मल बात है और ऑटम के टाइम पे जब फॉल हो रहा होता है तो एप्पल्स रेडी हो जाते हैं खाने के लिए, तो सब लोग अपने ट्रीज़ के एप्पल तोड़ लेते हैं और काफ़ी क्वांटिटी में उनका जूस या फिर वाइन बनाकर स्टोर करके रख लेते हैं, पाई या केक में यूज़ करते हैं और जैम बनाते हैं। हालांकि हमारे भी यार्ड में एप्पल ट्री है जो कि हमने लास्ट ईयर ही लगाया है जून में, आ, तो अभी वो एक बेबी एप्पल ट्री है, बट देखते हैं उसमें कब एप्पल्स आते हैं। तो खैर ये जो एप्पल मेरे पास हैं ये मेरे एक फ्रेंड ने मुझे दिए थे अपने ट्रीज से तोड़ के, तो काफ़ी सारे दिए थे जो हमने हफ्ते भर में कुछ तो खा लिए हैं और कुछ बचे हैं जिनका मैं जैम बनाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
यहाँ मैंने अच्छे से वॉश किए हुए कुछ सेवन टू एट एप्पल्स लिए हैं। इतनी क्वांटिटी में एक मीडियम साइज जार भर के जैम रेडी होगा। पहले मैं एप्पल्स के सीड्स अलग कर लूँगी और फिर एप्पल्स को छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर लूँगी। आप चाहें तो एप्पल्स के छिलके भी पील ऑफ कर सकते हैं, पर मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि छिलकों में काफ़ी विटामिन्स होते हैं। अब मैं ले रही हूँ एक हैवी बॉटम सॉस पैन और जिसमें मैं डालूंगी वन कप वाटर और जैसे ही वाटर में बॉयल आ जाएगा मैं ऐड करूँगी डाइस्ड एप्पल्स और इन्हें अच्छे से मिक्स करके लिड लगाकर पकने दूंगी। हीट मीडियम पर है। बीच-बीच में इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है। एप्पल्स लगभग फाइव टू सेवन मिनट्स में अच्छे से गल जाएंगे। इसके बाद मैं एक मैशर की हेल्प से इन्हें अच्छे से मैश कर लूँगी। आप चाहें तो इस स्टेज पर इसको थोड़ा ठंडा करके ब्लेंड भी कर सकते हैं। अच्छे से मैश करने के बाद मैं एक छलनी में इसे डालकर छान लूँगी, कुछ इस तरह से। ऐसा करने से मुझे इसका एक स्मूथ पेस्ट मिल जाएगा। अब मैं इसे कुक करूँगी लो हीट पे और इसे अच्छे से बार-बार स्टर करते रहूँगी। फ़िलहाल इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी है। थोड़ी देर के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी sugar. मैंने लगभग डेढ़ कप से कम sugar ऐड की है। Sugar के मेल्ट होने के बाद ये मिक्सचर थोड़ा रनी हो जाएगा, इसलिए बीच-बीच में इसको अच्छे से चलाते रहें। आप अपने टेस्ट के हिसाब से sugar कम ज़्यादा कर सकते हैं। जितनी क्वांटिटी में मैंने sugar ऐड की है उससे स्वीटनेस एकदम परफेक्ट थी हमारे हिसाब से, ना ज़्यादा तेज़ ना ही ना ज़्यादा कम। और थोड़ी देर के बाद हम देखेंगे कि जैम की कंसिस्टेंसी धीरे-धीरे थिक होती जा रही है।
जब ये 75 टू 80 परसेंट कुक हो जाएगा तो इसमें मैं ऐड करूँगी टू टेबल स्पून लाइम जूस या फिर इसकी जगह पे आप citric acid भी डाल सकते हैं। और साथ ही मैं ऐड करूँगी one four teaspoon cinnamon powder for extra flavour and fragrance, ये ऑप्शनल है। और एंड में मैं डालूँगी थोड़ा सा ऑरेंज food colour और मिक्स करूँगी अच्छे से। आपके पास अगर रेड food colour हो तो वो डालिएगा, कलर और ज़्यादा ब्राइट आएगा। मेरे पास ऑरेंज ही था तो इसलिए मैंने ऑरेंज ही डाला है। अगर आप इसका कलर नेचुरल रखना चाहते हैं तो food colour ऐड ना करें, ये भी ऑप्शनल है। अब इसे एक मिनट तक अच्छे से स्टर करने के बाद मैं इसका सेटिंग पॉइंट चेक करूँगी। इसके लिए मैंने एक स्पून ली है जिसे मैंने थ्री टू फोर आवर्स के लिए फ्रीज़र में रखा था। स्पून में थोड़ा सा जैम डालूँगी और कुछ सेकंड्स वेट करने के बाद इसको हिलाकर चेक करूँगी। देखिए जैम की जैसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए वो मुझे मिल गई है। जैम रेडी है। अब गैस ऑफ करके मैं इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए रख दूंगी और जैसे ही ये रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा मैं इसे एक स्टरलाइज्ड ग्लास जार में फिल कर लूँगी। फ्रिज में ओवरनाइट रखने के बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगा। रेडी है हमारा homemade apple jam.
तो देखिए कितना इजी था apple jam घर पर बनाना और इसमें मैंने किसी भी तरह के कोई preservatives नहीं डाले हैं और इसको आप आराम से वन टू टू मंथ्स के लिए फ्रिज में रखकर स्टोर कर सकते हैं। लेकिन जब भी यूज़ करने जाएं तो फिर इसको एक क्लीन एंड ड्राई स्पून या फिर बटर नाइफ की हेल्प से ही निकालिएगा। और जब भी आपका मंचिंग करने का मन हो तो फिर आप इसको टोस्ट में लगा के खा सकते हैं, पैनकेक के साथ खा सकते हैं या फिर सिंपल प्लेन पराठे पर ही स्प्रेड करके रोल बना के भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है। तो I hope आपको मेरी ये apple jam की रेसिपी अच्छी लगी होगी। आपको जल्दी मिलूंगी अपने एक नेक्स्ट व्लॉग में अच्छी सी वीडियो के साथ। Please do like and share the video and do not forget to subscribe the channel. Thank you so much for your time. Bye bye.